नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से एक नई वीडियो में। तो दोस्तों, इस वीडियो में आज हम बात करने जा रहे हैं जो JKSSB की तरफ से इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन निकाली गई हैं कि आपके एग्जाम के रिलेटेड जो 27, 28 और 1 मार्च को है कि आपको एग्ज़ाम सेंटर में कब पहुंचना है और आपको साथ में लेके क्या जाना पड़ेगा, ठीक है, कौन कौन से आपको फ़ोटोज़ कितने लेके जाना पड़ेगा, कौन से डॉक्यूमेंट ID proof क्या क्या लेके जाना पड़ेगा। इस वीडियो में हम जो इस नोटिस में उन्होंने बताया गया है, मैं आपको सिंपल तरीके से हर एक चीज़ बता दूंगा, ठीक है। साथ में आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको OMR बेस जो आपकी शीट होगी उसको फिल करते समय आपको कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना पड़ेगा विशेष करके, क्योंकि आप सभी को पता है कि आजकल जो एग्ज़ाम होते हैं वो ऑनलाइन होते हैं। तो जिन कैंडिडेट्स ने ऑनलाइन दिए उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपने अभी तक OMR बेस यानी नहीं दिया गया पेपर, ठीक है, ऑफलाइन ऑफलाइन मोड से, तो आपको कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। जिन्होंने दिया उनको भाई कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। क्या प्रॉब्लम होगी आगे हम डिस्कशन करेंगे उसके बारे में, ठीक है। सबसे फर्स्ट जो आप सभी को पता है कि आपको अपना जो है कैंडिडेट जो सेकंड पॉइंट है कि आप सब कम से कम आपको डेढ़ घंटा जो आपको एग्ज़ाम सेंटर में पहुंचना पड़ेगा पहले, ताकि आपकी अटेंडेंस वगैरह जो जो चीज़ प्रोसेस है उनका, एक तो आप सभी को पता है कि कोविड चल रहा है अभी भी, ठीक है, तो आपको उसके अकॉर्डिंग ही धीरे धीरे करके थोड़े थोड़े कैंडिडेट्स को अंदर बुलाया जाएगा, ना कि इकट्ठा सभी को बढ़ा जाएगा, क्योंकि आपकी अटेंडेंस होगी, सब कुछ होगा, देन आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होगा, तो उसमें काफ़ी टाइम लगेगा, इसलिए उन्होंने कम से कम डेढ़ घंटा आपको पहले बताया गया, ठीक है। तो अपने टाइम से प्रॉपर वहाँ पे पहुँच जाना सेंटर में, ठीक है। और सेकंड चीज़ जो आपकी OMR SHEET होगी, ठीक है, और देख रहे हो जैसे थर्ड पॉइंट में उन्होंने लिखा हुआ है, आपको सिर्फ या ब्लू पेन या ब्लैक बॉल पेन जो आपका होता है वही यूज़ करना है, ना कि पेंसिल होगी ना कि जेल पेन हो गया, ठीक है। इन दोनों चीज़ों से आप फिल कर सकते हो फॉर्म को। थर्ड जो फोर्थ है, आप जब आपको पेपर दिया जाता है तो आपको क्वेश्चन पेपर में आंसर मार्क करने से पहले अपना पेपर आराम से पूरा चेक कर लेना कि कोई क्वेश्चन मिसप्रिंट या कोई क्वेश्चन डबल तो नहीं है, ठीक है। कई बार होता है कि पेपर प्रिंट करते समय हो जाता है, तो अपना पेपर अच्छी तरह से चेक कर लेना, देन क्वेश्चन अटेम्प्ट करना, ठीक है। उसके बाद आपका आ गया जो फिफ्थ पॉइंट है, रीड आपको जितनी भी OMR SHEET पे इंस्ट्रक्शन दी गई होंगी पेपर लिखने से पहले उसे प्रॉपरली आप उसको पढ़ लेना, ठीक है, उनमें आपको क्या क्या बताया गया है। सिक्स पॉइंट पे अगर बात की जाए, candidate shall fill up all the relevant boxes and the bubbles on the OMR sheet. आपकी OMR SHEET पे जितना भी कुछ होगा, सबसे विद लिखा होगा ना, correct roll number, serial, question booklet number, it's before signing OMR sheet. आपका जो होगा, ठीक है, OMR SHEET होगी, उसको प्रॉपर आराम से भरना, उसको जल्दबाजी मत करना, स्पेशली जब अपना नाम और रोल नंबर आप लिखोगे, कुछ प्रॉब्लम आती है, ठीक है, कई बार उनको कैंडिडेट्स का रिजल्ट आउट नहीं होता क्योंकि उन्होंने रोल नंबर कुछ और होता है और कुछ और लिख दिया होता है। गोला जो सर्कल होता है, जैसे ये सर्कल आपको बताया गया कि आंसर कैसे मार्क करना है, ऐसे वहाँ पे सर्कल होगा, ठीक है। अगर आपने OMR SHEET नहीं देखी है तो आप मुझे कमेंट में बताना, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा कि OMR SHEET कैसे फिल करते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल प्रॉपरली अपना करेक्ट आंसर भी प्रॉपर मार्क करना, जैसे आपको करेक्ट मेथड दिया हो ऐसे आंसर मार्क करना और सेम ऐसे ही अपना नाम, रोल नंबर नीचे सर्कल दिए होते हैं उसी पॉइंट के अकॉर्डिंग अपना फिल करना, ठीक है, आराम से। क्योंकि सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है अपनी, अपना रोल नंबर, नाम, ठीक है। आप उसको अगर प्रॉपरली करोगे मार्क, देन आपका आंसर जो भी होगा वो चलेगा। अगर आपने इसमें ही गलती कर दी दोस्तों तो आगे आंसर आपको क्वेश्चन जितने भी आती हैं तो प्रॉब्लम होगी भाई सब, ठीक है। इसलिए बिल्कुल प्रॉपर तरीके से भरना, ठीक है, जल्दबाजी मत करना। आप 19 नंबर पे देखोगे candidates are the further advice to carry with the them two recent passport, आपको फ़ोटोज़ दो साथ में लेके जाना पड़ेगा, ठीक है। आपने जो खिंचवाई हुए हैं ID proof के लिए आप अपना आधार कार्ड हो गया, वोटर कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, लाइसेंस हो गया, आपको कुछ भी है ID proof जिस पे आपका फ़ोटो लगा हुआ, कॉलेज हो गया, यूनिवर्सिटी, गवर्नमेंट आपका स्कूल, जो भी है चीज़, ठीक है, आप लेके जा सकते हो, ठीक है। आपका जो एग्जामिनेशन सेंटर एडमिट कार्ड पे आपको सभी को बताया गया है, ठीक है। OMR SHEET की आपकी 3 कॉपीज होंगी, ठीक है। उन्होंने देखो बताया OMR sheet consist of the 3 copies, original होगी एक कॉपी, डुप्लीकेट होगी और एक ट्रिप्लिकेट जो आपको दी जाएगी, ठीक है। उन्होंने साफ लिखा हो कि आपको तब तक उसको सेपरेट नहीं करना है जब तक बोला ना जाए, ठीक है। उसके बाद ही ओरिजिनल जो पिंक कलर की होगी OMR and blue colour duplicate OMR answer sheet will be mandatory submit, आपको ये दोनों सबमिट करनी पड़ेगी। थर्ड जो होगी वो आपको दे दी जाएगी जिसमें आपने जो जो आंसर अपने मार्क किए होंगे, ताकि आप जब आपकी आंसर की आउट होती है तो आप उसमें चेक कर सके कि आपके कितने क्वेश्चन सही हैं और कितने गलत हैं, ठीक है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कोविड के रिलेटेड इंस्ट्रक्शन, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो MOHFW द्वारा, ठीक है, और हमारे J&K गवर्नमेंट द्वारा बताया गया है, आपको उसको इंस्ट्रक्शन को फॉलो करना पड़ेगा। सेकंड, आपका जब एग्ज़ाम स्टार्ट होगा आपको फिर आपको, आपको मास्क प्लस सैनिटाइज़र हैंड जो वो कंपलसरी आपको करने पड़ेंगे, ठीक है। कैन आप वहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर में ऐसा कुछ मत करना इररेलेवेंट, इररेलेवेंट, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम हो, ठीक है। सोशल डिस्टेंसिंग का प्रॉपर मेंटेन करना, ठीक है। एग्ज़ाम सेंटर से लेकर जब तक वो एग्जिट बाहर नहीं जाते हो, ठीक है, हर एक चीज़ मेन सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है आपको जो है फेस मास्क आपको एग्ज़ाम जब जैसे आप एग्ज़ाम सेंटर में जाते हो आपको डालना पड़ेगा, और जब आप बाहर आ जाओगे तभी आप उसको रिमूव कर सकते हो, उससे पहले नहीं, ठीक है। मेन कोविड के रिलेटेड यही है, सोशल डिस्टेंसिंग अपना मेंटेन करना, ठीक है।
तो ये थी दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस। अगर आपका फिर भी कोई क्वेश्चंस है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई नेक्स्ट वीडियो में देने की कोशिश करूँगा। जय हिंद।